गुड मॉर्णिंग क्लास, वेलकम टू किद्जारस वच्छो सीनियर केजी की क्लास में आज हम गर ब्लेंड सीखेंगे मैं आपको इससे पहले ब्लेंड के बारे में सिखाया है है ना, तो आज हम सीखने वाले गर ब्लेंड तो सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है जी प्लस आर इस उकल टू होता है ग्रव है ना, तो ग्रव प्लस रव होता है ग्रव राइट दग्रव ब्लेंड, हमें सिर्फ ग्रव ब्लेंड ही लिखने है जिससे यहाँ पे ग्रव ब्लेंड में मैंने वर्स बना है तो सबसे पहला कौन सा है green उसके बाद है group फिर है ground और फिर है ground तो यह सारे grub blend है जिसे यहाँ पर अगर fill in the blanks दीए और फिर लिखा है double e n और मुझे बोले कि उझे grub blend यूज़ करना है तो मैं grub blend ही यहाँ पर तो क्या हो जाएगा green तो यह grub blend है उसी तरह अब लिखे हम group में blank o u and p ठीक है और यहाँ पर लिखना है यहाँ ग्रub blend तो मैं grub blend ही खुद तो क्या हो जाएगा group तो यह grub blend यूज़ हो रहा है फिर है ground तो हमें लिखना है यहाँ पर owl और हमें use कौन सा करना है ब्रेंड हमें gr तो हो जाएगा ground उसी तरह यहाँ पर अगर blank करें और यहाँ पर u o u nd आउन लिखे और यहाँ पर grub blend लिखना है तो क्या हो जाएगा ground तो इसी तरह में grub blend यूज़ करना है बचू आपको सिर्फ grub blend ही अपनी नूर्बूप में लिखना है अब यहाँ पर textbook में दिखाया ह हुआ है grub blend तीक है आपके पास textbook नहीं है तो आपको मैं जैसे सिखा रहे हूँ ऐसे आपकी नूर्बूप में लिखना है बचू तीक है अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि color the trolley with the grub blend हमें color नहीं करना है लेकिन हमें क्या करना है जो grub blend है उस पर ही tick करना है तीक है तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखो तब को grub blend कौन से कौन से दीख रहे है तो सबसे पहले है group तो इसमें grub blend आ रहा है देखो gr यहाँ पर grub आ रहा है तो यह grub blend फिर है gate जी है लेकिन grub blend नहीं है तो यह आएगा नहीं ठीक है उसकी बात क्या है greet तो grub blend आ रहा है हाँ तो यह grub अब आगे दिखते हैं अब है जर्म तो जर्म है लेकिन ग्रब्लेंड यूज हो रहा है नहीं तो अब इसे ग्रब्लेंड में नहीं ले सकते हैं अभी यहां पर है ग्राउंड तो यहां पर ग्रब्लेंड आ रहा है तो ग्राउंड को हमें तिक करना है ठीक है अभी यहां पर ह तो give में Grubland use नहीं हो रहा है बचो, ठीक है उसी तरह यहाँ पर है Ground तो Ground में Grubland use हो रहा है फिर क्या है? Green तो Grubland use हो रहा है? Greener, Grubland use हुआ तो यह सारे Grubland है तो जैसे मैंने आपको सिखाए बचो उसी तरह आपको आपकी इंगलिश की जो नोबूक है उसमें गरब लेंड लिखना है ठीक है बच्चो तो आज के लिए सीनियर के जी की क्लास में इतना ही तब तक के लिए गुडबाई